24 जून को जम्मू कश्मीर पर प्रधान मंत्री की बैठक संभव है जम्मू कश्मीर को लेकर इस वक्त की सबसे बड़ी ख़बर है कि 24 जून को जम्मू कश्मीर पर प्रधान मंत्री बैठक कर सकते है ग्रिही मंत्री, अमिर्शा और जमू कश्मीर के नेता इस बैठक में शामिल होंगे लेकिन महभूबा मुफ्ती, पीडिपी अध्यक्ष महभूबा मुफ्ती ने कहा है कि बैठक का न्योता मिला है जमू कश्मीर में विधान सभाद चुनाव पर चर्चा संभवे आपको मालू में अगस्त 2019 जब जमू कश्मीर से 370 हटाई गई, दो केंदर शासित प्रदेश बनाये गए उसके बाद से जो राज़नीतिक गतिरोग चल रहा है उसे खत्म करने को लेकर ये एक बड़ी पहल मानी जा रही और जमू कश्मीर की सियासत एक बार फिर से करवट ले सकती है प्रदान मंत्री मोदी ने 24 जून को जमू कश्मीर की सभी राज़नीतिक पार्टियों के साथ बैठक करने की उनकी इच्छा है और इस मीटिंग में ग्रेह मंत्री अमिश्रा समेत केंद्र के कई नेता शामिल हो सकते हैं इस बैठक में जमू कश्मीर में वधान सभाट चुनाव को लेकर चर्चा होने की संभावना है और अनुच्छे 370 खत्म होने के 20 साल बाद पीम मोदी कश्मीर के नेताओं के साथ ये बैठक करने जा रहे है जमू कश्मीर में राज़नीतिक गतिरोद को खत्म करने के लिए केंद्र की ओर से ये एक बड़ी पहल मानी जा रहे है 24 जून को प्रधान मंत्री मोदी ने जमू कश्मीर के सभी राज़नीतिक पार्टियों के नेताओं के साथ बैठक करने वाले हैं और ऐसे में जमू कश्मीर में सियासी हलचल शुरू हो गई है पीम की पहल पर सियासी पार्टियों ने इस पहल का स्वागत किया मेरी जमू कश्मीर में काफी देर से बिरोक्रेसी काम कर रही है धारा 370 तूटने के बाद तो हो सकता है कि प्रिटिकल प्रोसेस शुरू करने के लिए इस परकार का कदम उठाया जाए तो कुल मिलाकर के अच्छी बात है होना भी जाहिए सभी को कांफिनेंस में लेकर के यहां पर द्वारा डेमोक्रेटिक सेटप बने तो मुझे लगता अच्छा रहेगा कि नाववा मुफ्ती को एक फोन कॉल रिसी हुआ है के इससे जिसमें उसे न्योता दिया गया है कि वो चोबीस तारीक को प्रधान मंत्री और ग्रह मंत्री जो बैठक ले रहे हैं जमो कश्मीर पर उसमें शमूलियत करें हलांके उसने ये कहा है कि वो पार्टी के सभी सदेश्यू से इस मुद्धे पर भात करेगी और उसके बाद कोई जवाब देगी लेकिन वाकी धल जाहे नेशल्ड कौन्फरेNC हो या पीपोफिल्स कौन्फरेNC हो या थीपियाएम हो इनके किसी भी जिसभी लेता से अभी तक हम ने बात की है उसका यह कहना है कि उन्हें कोई भी कॉल अभी तक रिश्री मेहा है लेकिन यह जवरूर है 24 तारीट को एक महत्वूल बैठक हो रही है जमो कश्मीर को लेकर आनो 3670 जो आगस्ट 2019 में यहां से हटा दिया गया था जमो कश्मीर चो उसके बाद से यह पहली बहुत बड़ी राज़ितिक पहल होगी आगर यह बैठक होती है जिसमें आल पाटी जो जमो कश्मीर के हैं उन में स्टेट हुड का मामला है जिसकी यहां बहुत मांग हो रही है जैसे यहां पर आ जो आम आद्वी पार्टी है या अलता बखारी की पार्टी है वो मांग कर रही कि स्टेट हुड को वापस जमो कश्मीर को दिया जाए वो जो है कही न कही इस बैठक में शामिल हो सकते है और इसके इलावा डी लिमिटेशन प्रॉसेस है इसके इलावा विजान सबाग के चुनाव है क्योंकि 2019 अगस्ट से लेकर अब तक यहां बीरो कैसी का ही पूरी तरह से राज रहा है और राजपाल से रहा है तो कहीं न कहीं पॉलिटिकल एक्टिविटीज को शुरू करने के लिए यह बैठक जो है काफी महत्कून रहेगी और आप तक जो है सबसे भड़ा धल जो पीडिपी है जमुकश्वीर का उसको दियता मिला है और हो सकता है आज बाकी दलों को भी यह फोन काल आता है और नैशनल कॉनफरेंस के ड़क्टर फारुक अग्दिल्ला या उमर जामी पीए जीडी जो पीडिकल्स एलाइंस पार बुकार डेक्लरेशन जो साथ दलों का एक गुड़ बना था उसमें हालांकि सजाद गनी लोन फिर बाहर निकल गए वो लोग इस पे शामिल हो सकते हैं तो इस लिहाज से पॉलिटिकल एक्टिविटीज को फिर से एक बार कश्मीर मों करीब दाए साल के अंतराल के बार शुरू करनी के लिए एक महकून बैटक होगी और कहीं न कहीं जो इन पॉलिटिकल लीडर्स का भी ये बहुत टाइम से तब से ही ये प्रोसेस रहा है कि पॉलिटिकल एक्टिविटीज यहां फिर शुरू हो और उसके बाद जो है यहां पर कोई बाद देगे जो राजुनीतिक गतिरोध है ये खत्म करना बहुत जरूरी है खालिट जो आप कह रहे हैं मैं राजु केरने करो करूंगा राजु पिछले कई दिनों से संकेत मिल रहा है जम्मू कश्मीर को लेकर कि कुछ बड़ा होने वाला है क्या जो बात करें पंदरा दिनों में और दोलों बार जो है वो हूम मनिस्ट्री और बाकी जो है वहां बे उनसे बात्चित उनकी हुई है और जिस स्रीके से यहां पे पिछले डाइब साल का जैसे खालिज ने भी कहा कि एक प्लिटिकल गतिरोध बना हुआ था प्लिटिकल पार्ट जाहिए और जाहिर सी बात है उसमें जो है सबसे पहले उनलों का यह कहना था कि स्टेट हुड की जो है वो बात करेंगे जाके तो इस तरीके की जो यह मीटिंग का जो एक संदेशा जो एक आया है अलांकि जमू में हमारी जो है बीजेपी के जो प्रेजडेंट रोइन्द रहना से बाती तो उन्होंने भी कहा कि अभी हमें आफिशली ऐसा कोई मैसे नहीं आया है कांग्रेस ने भी कहा है कि हमें आफिशली ऐसा कोई मैसे नहीं आया है पैंतर्स पार्टी ने भी कहा कि हमें आफिशली ऐसा कोई मैसे नहीं आया है लेकिन साथ यह उन्होंने यह कह साथ में जो सारा सिस्टम रहना वह सारा जो है लोगों के भलाई के लिए नहीं है el今天的 सिस्टमीह देश को चला रहा हो्र देश के साथ सत ढूं रहा है तो हम यहां पर पॉलिटिकल सिस्टम आगे आ स्टेट हुड भी जम्मो किश्मीर को हो सकती है तो एक जो है उमीद जो है यहां पे प्लिटिकल पार्टिस को बनी है कि शायद इस मीटिंग के बाद से और मीटिंग्स हो और उसके बाद जम्मो किश्मीर को स्टेट हुड का जो है दरजा जो वह भाहल हो सकता है यहां पर चुनाव हो सकते हैं तो यह एक अच्छी पहल जो है राजू आपकी जानकारी उसमें कौन-कौन से दलों को अब तक नियोता जा चुका है और क्या यह आपचारिक नियोता है जो अब तक गया है देखे जम्मू की किसी भी पार्टी को अब तक जो है जैसे बीजेपी का बेंगार अगर देखा दै तो जम्मू है तो जम्मू में बीजेपी के प्रेजिडेंट ने कहा झाए अभी तक कौन नियोता नहीं आया कांग्रेस के जो है सेनियर वाइस प्रेजडेंट डरमन भला से हमारी बात कुई तो उनका ये कहना है कि अब भी तक कोई नियोता नहीं आया लेकिन नियोता आएगा पार्टी डिसाइड करी के और बात चिर्ट के लिए जाएंगे फ्यूचर जो है वो टैक करेंगे क्योंकि अभी बहुत से जो है मसले आसे हैं जमू किश्मीर में जिनके केंदर को डिसाइड करना है जी खालत जिस वक्त धारा 370 हटाई गई थी उस वक्त कहा गया था कि जब हालात सामाने होंगे जब हाला ठीक होंगे तब यहां पर चुनाव कराए जाएंगे अगस्त 2019 से लेकर अब तक क्या आज हम ये कह सकते हैं कि हालात बिलकुल ठीक हैं चुनाव के लिए देखे बिलकुल अगर हम जाए साल के अंतराल की बात करें तो काखी हब तक जो है कंट्रोल यहां पर हालादू पर हुआ है और अनुशे 377 बिंग के बाद जो यहां ग्राउंड पे पॉलिटिकल डिस्टरिबंस हुई थी वो भी सारे बड़े नेता जो थे उनको एरेस किया गया था साल वर उमर अब्दिला महवा मुष्टी डॉक्टर फारुग अब्दिला जो है रासत में रहे उनको फिर छोड़ दिया गया और उनको एक पॉलिटिकल स्पेस दी गई और कही ने कही उन्होंने पॉलिटिकल घ्र्टी लिया भी की है जिसमें अगर पीए जीडी की बात करें तो एक जी टोकर कही बैट के हुई मैं आपको बतारा चाहूँगा कि रीसेंट जो बैटक हुई मुफ्टी के गर में पीपल्ट एलाइंस पर गुफकार डिक्लिरेशन गांस ने हमने ये प्रस्टी भी पूछा था कि जब्ड़ फारुग उपला से क्या आपको कहीं से बात्चीत का ज्योता मिलता है तो इसको तारिकानी जो सीटी आएम के मेंबर है जो पीजी जीए के भी मेंबर है उन्हों ने जो प्रवक्ता भी है पीए जीडी के उन्हों पूलें ने किवाता कि हमारे बात्चीत के लिए हैं हम बाखती अगर करनी हो तो किसी आभी करने के लिए तयर है यह साफ इचारा था कि अगर बाट्टीत का जोता मिलता है तो कहीं न कहीं वो बाट्टीत के लिए तयार है अब किन ग्राउंड पर बाट्टीत होगी क्या कोई शर्त होगी वो देखने वाली बात होगी जैसे कि महगवा मुख्ती जो सबसे ज्यादा वोकल रही है जबसे वो डिटेंशन से बाहर आई है उसके कहीं कंटोर्चल बायाना आता है बिल्कुल तो जैसा कि खालित बता रहे हैं और राजू बता रहे हैं कि जमू कश्मी में राजनीतिक गतिरोद को खत्म करना पूर्ण राज्य के दर्जे पर चर्चा करना और विधान सभा चुनाव की संभावना को तलाशना इसके लिए 24 जून को होने वाली ये मीटिंग बेहत एहम होगी जमू कश्मीर के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का इस समाम जानकारी के लिए प्रेस्टिव बीज आप अवेलेवल गूगल प्लेए आप्स बालोड इडाव